देश में हर मिनट में 140 लोग हो रहे हैं कोरोना के शिकार हर एक सेकंड में दो लोगों में हो रही है कोरोना की पुष्टी देश में 24 घंटों में 2 लाग से जादा मरीज आ रहे हैं सामने देश में कोरोना संक्रमन शैतान की तरहा हर रोज बड़ा हो रहा है हर दिन कोरोना की चपेट में आने से सैक्लों जिन्दगियां तबाह हो रही है पल पल लोग कोरोना की चपेट में आ रहे हैं लेकिन ऐसे हालातों के बीच हम कितनी एहतियाद बरत रहे हैं ये एक बड़ा सवाल है क्योंकि प्रदेश के स्वास्ते व्यवस्थाएं तो बदहाल हो चुकी हैं और लोगों की जिंदगियां भगवान भरोसे हैं आपको बता दें कि हर मिनट में देश से 140 लोग कोरोना की चपेट में आ रही है वही हर एक सेकिंड में दो लोगों में कोरोना की पुष्टी हो रही है देश में 24 घंटों में कोरोना के 2 लाख मरीज सामने आ रही है वही हर दिन के साथ कोरोना अपना विक्राल रूप दिखा रहा है बावजूद इसके लोगों की तरफ से कोई एहतियात नहीं बढ़ते जा रहे है बाजारों में भीड उमड रही है लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी नहीं कर रहे है वहीं आकड़े इतने डरावने हैं कि देश के हालात बया करना मुश्किल है आपको बता दें कि अस्पतालों से लेकर शम्शानों तक जगह कम पड़ रही है कोरोना के चलते अस्पतालों में बैट भी कम पड़ गए है वही कोरोना को लेकर ऐसी लापरवाही कोरोना काल में मौत को दावत देती नजर आ रही है